जब इनको Godi media बोला जाता है तो ये लोग दावा करते हैं नहीं, हम लोग बिल्कुल निष्पक्ष हैं। अब आगे की सुनिए, अहम बात तो यहाँ पर है। सोचिए Evm जैसे मुद्दे को। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद हुसैन। दोस्तों इस चेहरे को देखिए, इसका नाम है देवेंद्र तिवारी, भारतीय किसान मंच से जुड़ा हुआ है और गौ सेवक है, या फिर यूं कह लीजिए गौरक्षक है। अब इन दो चेहरे को देखिए। रुकिए, आप लोग इस खबर को सुन चुके हैं, मैं जानता हूं, लेकिन इसमें आप लोग कुछ मिस कर गए हैं। इसमें, इस खबर में मीडिया का क्या रोल है और ऐसे और भी अहम खबरें हैं जिसमें मीडिया ने क्या रोल अदा किया है, सुनते जाइए। तो चलिए दोस्तों, पहले इन तीनों की करतूत आप लोगों को बता देते हैं, फिर और भी अहम खबरें हैं उसको भी आप लोगों को बताऊंगा, जिसे सुनना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों ये दोनों देवेंद्र तिवारी मतलब गौरक्षक या फिर गौ सेवक कह लीजिए, उसके कर्मचारी हैं और देवेंद्र तिवारी के ही कहने पर इन दोनों ने फेक आईडी बनाकर, मतलब मुसलमानों का नाम रखकर, अपना आईडी बदलकर मुसलमानों का नाम रखकर राम मंदिर, योगी आदित्यनाथ और यूपी एसटीएफ चीफ को बम से उड़ाने की धमकी दी। बाद में जब पुलिस जांच में पता चलता है, सारा कच्चा चिट्ठा सामने आता है। यही देवेंद्र तिवारी यानी कि गौरक्षक या फिर गौ सेवक कह लीजिए, उसी के कहने पर ही इन दोनों ने फेक आईडी बनाकर ये सारा ड्रामा किया है। मतलब सोचिए, मुसलमान को बदनाम करने के लिए किस हद तक ये लोग जा सकते हैं, वरना मुसलमानों का आईडी बनाकर मुसलमानों का नाम रखकर ये वाला हरकत करने की क्या ज़रूरत था। रुकिए, अब आगे सुनिए। यूपी के मेरठ में एसडीएम ऑफिस के सामने एक किसान ने खुद को आग लगा डाला। किसान और वन विभाग के बीच में जमीन को लेकर विवाद चल रहा था और आज किसान ने एसडीएम ऑफिस के सामने खुद को आग के हवाले कर दिया। अब दोस्तों इसको देखिए, सुप्रीम कोर्ट के दो सीनियर वकील भानु प्रताप और महमूद पराचा, साथ में हजारों लोग, ये लोग Evm के विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। ये लोग लोकतंत्र संविधान के दायरे में रहकर Evm का विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। ये दोनों आज साथ में कुछ और लोग इलेक्शन कमिश्नर ऑफिस जाने वाले थे और वहां पर Evm किस तरह से हैक हो सकता है, इलेक्शन कमिश्नर के सामने हैक कर कर Evm को हैक करके दिखाने वाले थे। इसके लिए पहले से ही भानु प्रताप और महमूद पराचा साथ में कुछ और सीनियर वकील जो कि पहले से ही इलेक्शन कमीशन को इस बात के लिए अर्जी दी थी। और आज ये लोग उस काम के लिए निकले थे, इलेक्शन कमिश्नर के सामने ही Evm को हैक करने वाले थे, Evm में छेड़छाड़ करने वाले थे, लेकिन रास्ते में ही पुलिस इन लोगों को डिटेन कर लेती है। अब आगे रुकिए, आगे और भी कुछ ऐसे अहम खबरें हैं, आखिर में जाकर आप लोगों को बताऊंगा कि इसमें मीडिया का क्या रोल है। अब ये थोड़ा पुराना न्यूज है, दिसंबर 5 की बात है, ओडिशा की बात है। ओडिशा के कंधमाल जिले में एक सगे भाई ने 4 दोस्तों के साथ मिलकर अपने ही बहन का बलात्कार किया और उसको कुल्हाड़ी से काटकर मार डाला। अब आगे की खबर भी आप लोग सुन चुके होंगे। आईआईटी बीएचयू कैंपस में बलात्कार करने वाले 3 आरोपी के बारे में। अब ये बताइए, इतनी बड़ी-बड़ी खबर, ऐसे खबरों को एक भी मेन स्ट्रीम मीडिया चलाया? दिन भर सिर्फ राम मंदिर राम मंदिर करने के अलावा ऐसे खबरों को एक भी मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं चलाया। और यही मीडिया जब इनको Godi media बोला जाता है तो ये लोग दावा करते हैं नहीं, हम लोग बिल्कुल निष्पक्ष हैं। इस तरह से ये लोग काम करते हैं। अब आगे की सुनिए, अहम बात तो यहाँ पर है। सोचिए, Evm जैसे मुद्दे को ना जाने देश भर में कितने लोग Evm का विरोध कर रहे हैं, Evm से वोटिंग उन्हें पसंद नहीं। ऐसे में इलेक्शन कमिश्नर के सामने, इलेक्शन कमीशन ऑफिस के सामने, ऑफिस में ही Evm को ये लोग छेड़छाड़ हैक करके दिखाने वाले थे। इलेक्शन कमिश्नर के सामने Evm को हैक करके दिखाने की चैलेंज करते हैं लोग, वो भी सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर वकील, उसके साथ में हजारों लोग। Evm का विरोध एक खास पार्टी को पसंद नहीं, बीएचयू के बलात्कारी एक खास धर्म के, योगी आदित्यनाथ राम मंदिर को उड़ाने वाले एक खास धर्म के लोग, ओडिशा के कंधमाल में अपने ही सगी बहन के साथ बलात्कार करने वाले एक खास धर्म के लोग। और यही वो कारण है जिसके वजह से Godi media एक खास पार्टी के इशारे पर इन सारी मुद्दों को अवॉइड कर रही है। सारे मुद्दों को छोड़कर सिर्फ और सिर्फ राम मंदिर, राम मंदिर और राम मंदिर, क्योंकि एक खास पार्टी की राजनीतिक जो खेल है वो सामने आ जाएगा। मुसलमानों को जो बदनाम करने का खेल हमेशा से एक खास पार्टी करती है इन Godi media के जरिए, वो सारा उजागर हो जाएगा। और यहीं पर अगर मुसलमान होता तो यही मीडिया किस तरह से अपना भूमिका निभाती, आप लोग खुद सोचिए।